सभी साथियों को राम राम नमस्कार। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। आप में से कुछ कैंडिडेट के द्वारा एक सवाल पूछा गया कि सर फिजिकल कब तक होंगे और फिजिकल के लिए कितना टाइम मिल जाएगा और क्या इस पर चुनाव का कोई प्रभाव पड़ने वाला है, तो ये पूरी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में मिल जाएगी। अगर आप UP Police Constable की भर्ती में सेलेक्ट होना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा, ये इंफॉर्मेशन आपके लिए काफी जरूरी रहने वाली है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। तो जिन बच्चों ने भी ये सवाल पूछा है काफी बढ़िया सवाल है और जरूरी भी सवाल है। अब यहाँ पे मैं आपको कुछ चीजें क्लियर करने वाला हूं। देखो यहाँ पे अगर आपने अब तक सबक नहीं लिया तो जरूरी है सबक लेने की, और सबक किससे आप सभी को लेनी है कि अभी रिसेंटली आप सभी को पता है कि दिल्ली पुलिस का एग्जामिनेशन आप सभी का हुआ है। आप सभी में से बहुत सारे कैंडिडेट या आपके पड़ोसी, रिश्तेदार, भाई बहन किसी ना किसी ने एग्जामिनेशन जरूर दिया होगा जिसमें फिजिकल में बच्चों को बहुत ज्यादा दिक्कत हुई है और फिजिकल की वजह से ही बच्चों के यहाँ मेरिट में काफी नंबर हाई थे लेकिन उनको फिजिकल में डिस्क्वालीफाई होना पड़ा। सेम यहाँ पे अगर मैं बात करूं UP Police की भर्ती में तो देखो UP Police की भर्ती का क्या है, ये जब तक डिले होती है कि जब तक इसके एप्लीकेशन फॉर्म ना आ जाए। और दूसरा एक और जगह आपको डिले देखने के लिए मिलेगा, वो देखने के लिए मिलेगा आपको रिजल्ट के लिए, यानी जब आपका एग्जाम हो जाता है तो इसके बाद रिजल्ट आने में थोड़ा सा टाइम लगता है। बाकी का ये प्रोसेस में कभी भी टाइम नहीं लेते हैं। अब आप एक चीज समझ के समझो कि यहाँ पे अगर आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो गया तो आप ये समझो कि दो दिन, चार दिन, छह दिन में ही आपका फिजिकल स्टार्ट हो जाता है। ऐसे बच्चे जो बच्चे जो पहले से प्रिपेयर नहीं होते हैं, आप ये समझो कि वो कभी भी यहाँ पे सिलेक्शन नहीं ले पाते हैं, या तो वो रिटन एग्जामिनेशन क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं या फिर वो फिजिकल क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं। बहुत सारे बच्चे आपको देखने के लिए मिलेंगे कि आप ये समझो कि देखो ढाई गुना बच्चे क्वालिफाई होते हैं, ढाई गुना बच्चों में से भी यहाँ पे क्या है कि मेरिट में ज्यादा बच्चे बच नहीं पाते हैं फाइनल तक। उसका रीजन सिर्फ एक ही है कि बच्चा क्या सोचता है कि यहाँ पे रिटन एग्जामिनेशन का जब रिजल्ट जारी हो जाएगा तो इसके बाद हम फिजिकल की तैयारी करना शुरू करेंगे। और ये UP Police Constable की भर्ती में बिल्कुल चलता नहीं है, क्योंकि जैसे ही आपका रिजल्ट डिक्लेयर होता है उसके विद इन ए वीक आपका फिजिकल स्टार्ट हो जाता है। तो अगर आप पहले से तैयार हैं उसके लिए तो आप फिजिकल क्वालिफाई कर जाएंगे। अगर आप सोचते हैं कि रिजल्ट आने के बाद मैं तैयारी करूंगा तो ये कभी पॉसिबल नहीं हो पाएगा। अब यहाँ पे जो चीज निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है इलेक्शन की वजह से। काफी बच्चे पूछ रहे हैं कि सर इलेक्शन होंगे तो कैसे भर्ती चलेगी, तो आप सभी को बता दें कि देखो इलेक्शन से पहले आपकी अगर कोई भर्ती आ चुकी है, उसके ऑनलाइन आवेदन हो, हो चुके हैं, विज्ञप्ति जारी हो चुकी है, तो उस पर इलेक्शन का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है। यानी कि आचार संहिता के टाइम में कोई भी नई भर्ती आपकी नहीं निकलती है, ये चीज आप समझ के चलो। ऐसा नहीं है कि जो पुरानी भर्ती प्रक्रियाएं वो रुक जाएं, ऐसा नहीं होता है कभी भी। सिर्फ नई भर्ती कोई आपकी आचार संहिता के समय में नहीं निकलेगी और जो भर्ती पहले से निकल चुकी है और उसकी भर्ती प्रक्रिया चल रही है वो यथावत उसी प्रकार से चलती रहती है। बस इतना रहता है कि मान के चलो जैसे जब इलेक्शन होंगे तो इलेक्शन टाइम में फोर्स वगैरह सभी पुलिस वगैरह पूरा प्रशासन व्यस्त रहता है, तो थोड़ा बहुत डिले आपको देखने के लिए मिल सकता है।
बाकी का जो प्रोसेस है आपका चलता रहेगा, क्योंकि इतना बड़ा काम नहीं है, भर्ती बोर्ड का काम है, तो भर्ती बोर्ड अपना ये जो काम है वो आराम से करवाता रहेगा। इसलिए मैं आप सभी को सिर्फ एक ही सजेशन दूंगा कि अगर आपको UP Police Constable में सिलेक्शन चाहिए तो देखो रिटन एग्जामिनेशन की डेट आपकी क्लियर हो ही गई है कि भाई 17 एंड 18 फरवरी को आपका एग्जामिनेशन होगा। मैं कहता हूं कि 17 और 18 फरवरी तक पूरे फुल डेडिकेशन के साथ अपने रिटन एग्जामिनेशन की तैयारी करो। रिटन एग्जामिनेशन देने के 17-18 के बाद एक दिन रेस्ट मारो आराम से, और 20 तारीख से 20 फरवरी से ही अपने फिजिकल की तैयारी में जुट जाओ, तो आप ये समझ लेना कि आपका बेड़ा पार हो जाएगा और UP Police Constable का जो आपका नौकरी का सपना है वो जरूर 2024 में पूरा हो जाएगा। लेकिन ऐसे बच्चे जो ये सोच के चलेंगे कि भैया जब रिजल्ट में नाम आ जाएगा उसके बाद दौड़ शुरू करेंगे, तो भूल ही जाओ भाई, दौड़ संभव नहीं है। क्योंकि आप सभी को पता है 4.8 किलोमीटर की रनिंग होती है मेल कैंडिडेट के लिए और समय दिया जाता है 25 मिनट। तो 25 मिनट में आपको 12 चक्कर लगाने होते हैं, 400 का आपका ग्राउंड होता है। साथ ही में अगर बात करें तो फीमेल कैंडिडेट की जो रनिंग होती है वो कितनी की होती है, टू, 2.4 किलोमीटर की रनिंग होती है, जिसके लिए 14 मिनट का आपको समय दिया जाता है। और एक चीज यहाँ पे क्लियर है कि आपकी जो रनिंग होगी, जब तक गर्मी का भी मौसम थोड़ा सा आ चुका होगा, तो तैयारी आप फरवरी में जैसे ही आपका रिटन एग्जामिनेशन हो उसके तुरंत बाद आपको पता लग ही जाता है। देखो हर कैंडिडेट को पता लग जाता है कि हमने रिटन एग्जामिनेशन में कितना बढ़िया किया है। उसके बेसिस पे अगर आपको 1% भी खुद पे भरोसा है कि मैं रिटन एग्जामिनेशन क्वालिफाई कर जाऊंगा और ढाई गुना कैंडिडेट में मेरा सिलेक्शन हो रहा है, तो फिजिकल की तैयारी में लग जाना। भर्ती प्रक्रिया चुनाव की वजह से बिल्कुल भी डिले नहीं होगी। उम्मीद करता हूं कि ये चीजें आपको बिल्कुल क्लियर समझ में आ गई होंगी। तो भर्ती प्रक्रिया जिस प्रकार से चल रही है उसी प्रकार से चलती रहेगी, इसमें बिल्कुल भी डिले होने को नहीं मिलेगा। साथ ही में अगर मैं बात करूं तो देखो सभी जो आपके ट्रेनिंग सेंटर है वो खाली हो जाएंगे, क्योंकि अभी सब इंस्पेक्टर की ट्रेनिंग चल रही है तो वो भी कंप्लीट हो चुकी होगी। आपकी भर्ती जब तक कंप्लीट होगी उससे पहले ही वो कंप्लीट हो जाएगी। I think मार्च में आप कंप्लीट हो जा रही है। तो जब वो कंप्लीट हो जाएगी तो फिर आप ये समझोगे ट्रेनिंग सेंटर्स भी खाली हैं, तो भर्ती डिले करने का कोई मतलब नहीं है। तो समय से ये भर्ती पूरी होगी। और मैं आप सभी को कह रहा हूं कि जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी भर्ती बोर्ड इस भर्ती को कंप्लीट करवा देगा। तो उम्मीद करता हूं पूरी जानकारी स्पष्ट है। तो जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली अपडेट के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।